अशिया को इस्तमाल में लाते हुए गोरी रंगत और खुबसूरती हासित करती था आज की वीडियो में आपको चावल के आटे के जरीए बे इंतहा गोरी रंगत हासित करने का तरीखा बताऊंगी इसे आप हफ़ते में तीन बार यूज़ करें आप देखिएगा कि आपकी रंगत में कैसा निखार और आपका कलर दूदिया हो गया है इससे पहले कि मैं आपको आज के इससरे टोटके के इंग्रीडियन्स के बारे में बताऊं आप मेरो चैनल सब्सक्राइब कर लें टीचे लगे रेट सब्सक्राइब बटन को तबा दें और इसके साथ लगे बेल आइकन को लाजमन प्रेस करें ताकि आपको मेरी डेली न्यू वीडियोस सबसे पहले मिल सके अब मैं आपको नज्ज़ा के बारे में बताती हूँ जो इस टोटके में सिमाल होंगे उनमें शामिल है चावल का पाउडर यानि चावल का आटा एक खाने का चमच दूद आपने एक खाने का चमच लेना है गरम पानी एक चाई की चमच शहद एक चाई का चमच और चौग का आटा एक खाने का चमच इस टोटकी को बनाने का तरीका ये है कि एक ब्याली में जावल का आटा, तूद, शेहद, जोग का आटा और पानी डाल कर अच्छी तरह मिक्स दर लिए ये एक गारा पेस्ट बन जाएगा, अब इस पेस्ट को अपने चेहरी पर अच्छी तरह लगाएं और आदे गंडे तक के लिए लगा रहनेगी, इसके बाद आप अपना चेहरा नीम बर्म पानी से थू दिए, याद रहे कि इसके बाद आपने कोई भी ब्यूटी सोप या फ इनको स्मूध, सौफ्ट और प्राइट बनाता है, ये एकनी को खतम करने और जिनको ढंड़त पहुचाने के भी बहुत काम आता है, ये सकिन के मसामों को टाइट वर्टा है, जोगा आटा हमारी बाड़ी को बहुत से वाइटेमिन्स और मिनरल्स फ्राम करता है, जोगे इसमें बहुत ज्यादा मॉस्टराइजर और सूथिंग कॉलिटीज मौजूद होती हैं, जिसकी वज़ा से रंगत मिखारने में ये बहुत मददकार साबित होता है। दूद को ब्यूटी ट्रिंग भी कहा जाता है, ये ना सिर्फ रंगत को गोरी करता है, बलकि स्किन को नर्ममुलाइम भी बनाता है। एक हफते में आपने इस टोटके को कम से कम तीन बार इस्तमाल करना है। ये टोटका बहुत ही अमेजिंग और पूर असर है। इसको इस्तमाल करने से आपका शर्तिया रंगोरा होगा और वो भी किसी किसम के साइट इफ्रेक्ट के बगएर। स्किन साफ होगी, चेहरे पर चमक दिया आएगी, इस मुस्के के बारे में दूसरों को भी ज़रूर बताइएगा। सो गाइस अगर आपको मेरी ये आज की कारामत वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और अपने तमाम फ्रेंस के साथ शेयर सूर कीजिएगा। इतनी नहीं से वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है ना? और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुबारा कैसे ढूनेंगे? तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब पर लीजिए और इस बैली के आइकन को क्लिक कर दीजिए। इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियो आप तक पहुशने हैं।